ट्रेडिंग इन द जोन अध्याय दो, प्रलोभन और Trading के खतरे, Hindi Audiobook dot com. जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे में लेखक को शिकागो में फॉर्चून मैगजीन द्वारा स्पॉन्सर्ड एक ट्रेनिंग कॉन्फ्रेंस में बोलने के लिए बुलाया गया था। लंच के दौरान लेखक एक एडिटर के बगल में बैठे हुए थे, जो Trading के बुक्स पब्लिशिंग के टॉप पब्लिशर के लिए काम करते थे। वे इस बारे में एक जीवंत चर्चा कर रहे थे कि आखिर इतने स्किलफुल ट्रेडर होने के बावजूद कम ही लोग Trading में सक्सेसफुल क्यों होते हैं। चर्चा के एक पॉइंट पर एडिटर ने लेखक से पूछा कि क्या इसका एक संभावित स्पष्टीकरण हो सकता है कि लोग Trading गलत कारणों से कर रहे थे। लेखक इस बारे में सोचने के लिए कुछ पल रुके और फिर कहा कि उनका मानना है कि काफी ट्रेडर्स के पास Trading शुरू करने के कई खास कारण होते हैं जो उन्हें इसके लिए प्रेरित करते हैं, जैसे एक्शन का भाव, उत्साह, एक हीरो बनने की इच्छा, अपना खुद का वह ध्यान जिसे वे जीतकर खुद को आकर्षित करते हैं या जो नुकसान के बाद आत्मदया के भाव से अपने आप को संतुष्टि देने का प्रयास करते हैं। लेकिन ये सब आखिर समस्याएं ही पैदा करते हैं। वह ट्रेडर को परफॉर्मेंस और ओवरऑल सक्सेस से अलग कर देते हैं। लेकिन Trading के लिए वास्तविक अंतर्निहित कारण कहीं अधिक मौलिक और सार्वभौमिक है। Trading एक ऐसी गतिविधि है जो क्रिएटिव एक्सप्रेशन यानी रचनात्मक अभिव्यक्ति की इंडिविजुअल अनलिमिटेड फ्रीडम प्रदान करती है। लेकिन हमने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो कि हमारे अधिकांश जीवन के लिए था, उसे अधिकांश लोगों के द्वारा अस्वीकार कर दिया गया है। बेशक एडिटर ने लेखक से पूछा कि उनका इससे क्या मतलब है। लेखक ने फिर आगे समझाते हुए कहा कि हमने Trading एनवायरनमेंट यानी कारोबारी माहौल में लगभग सभी नियम बनाए हैं। इसका मतलब यह है कि हम खुद को व्यक्त करने के लिए बहुत ही कम प्रतिबंधों और सीमाओं के साथ प्रयोग करते हैं। बेशक कुछ औपचारिकताएं हैं, जैसे कि ट्रेडर बनने के लिए एक्सचेंज का सदस्य बनना या ब्रोकरेज अकाउंट खोलने के लिए मिनिमम फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट को पूरा करना। अब आप Trading शुरू करने की स्थिति में होते हैं तो आपके पास इसे शुरू करने की असीम संभावनाएं मौजूद होती हैं। लेखक अपनी यादों को ताजा करते हुए कहते हैं कि कई साल पहले हुए एक सेमिनार में दिए गए एक उदाहरण को यहां वे बताना चाहेंगे कि वहां पर किसी ने गणना की थी कि यदि आप बॉन्ड फ्यूचर्स, बॉन्ड ऑप्शंस और कैश बॉन्ड बाजारों को आपस में जोड़ दें तो 8 बिलियन से ज्यादा पॉसिबल स्प्रेड कॉम्बिनेशन बनेंगे। अब आप इस टाइमिंग कंसिडरेशन के आधार पर बाजार की स्थितियों को कैसे पढ़ते हैं जब Trading के विभिन्न तरीके वस्तुतः असीम हो जाते हैं।
एडिटर एक पल के लिए रुके और फिर पूछा, लेकिन इस तरह के अप्रतिबंधित वातावरण तक पहुँचने के परिणाम स्वरूप काफ़ी कंसिस्टेंट असफलता होगी? यहाँ लेखक ने उत्तर दिया, क्योंकि अनलिमिटेड पॉसिबिलिटी फ्रीडम के साथ मिलकर उन पॉसिबिलिटीज का लाभ उठाने के लिए व्यक्ति को यूनिक और स्पेशलाइज्ड साइकोलॉजिकल चैलेंज के साथ पेश करती है। उन चुनौतियों से बहुत कम लोग ही निपटने के लिए ठीक से तैयार होते हैं, या इसके लिए उनके पास पहले से ही जागरूकता होती है। और अगर वे किसी समस्या के बारे में नहीं जानते हैं तो वे लोग वास्तव में उनको काबू करने पर काम नहीं कर सकते। फ्रीडम महान होती है। हम सभी स्वाभाविक रूप से इसे चाहते हैं, इसके लिए प्रयास करते हैं, यहाँ तक कि इसके लिए हम लालायित भी रहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारे पास अप्रोप्रिएट साइकोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं जो किसी ऐसे वातावरण में प्रभावी ढंग से काम करने के लिए हैं, जहाँ कुछ सीमाओं के कारण खुद को भारी नुकसान पहुँचाने की क्षमता मौजूद है। लगभग सभी को अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड, बुद्धि या अन्य के बावजूद कुछ मेंटल एडजस्टमेंट करने की आवश्यकता होती है। लेखक जिस तरह के एडजस्टमेंट की बात कर रहे हैं, वह उनका इंटरनल मेंटल स्ट्रक्चर तैयार करना है, जो ट्रेडर को कुछ भी करने की फ्रीडम और संभावित क्षमता जो फाइनेंशियल और साइकोलॉजिकल डैमेज दोनों का अनुभव करने के लिए मौजूद है, उस फ्रीडम के डायरेक्ट रिज़ल्ट के बीच बैलेंस की सबसे बड़ी डिग्री प्रदान करता है। हमारे लिए मेंटल स्ट्रक्चर बनाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है, खासकर तब जब हम जो चाहते हैं, वह पहले से ही हमारे विश्वास के अनुरूप हो, लेकिन हम में से जो ट्रेडर बनना चाहते हैं, उनके लिए अप्रोप्रिएट स्ट्रक्चर एक इनवेरिएबल कंपाउंड है, जो मेंटल रेजिस्टेंस के बैकलॉग के द्वारा उत्पन्न होता है, जो वास्तव में मानसिक रूप से एक प्रतिरोध है। यह हमारे बचपन से ही हमारे अंदर विकसित होने लगता है। हम सभी लोग किसी न किसी सामाजिक परिवेश में पैदा होते हैं। एक सामाजिक वातावरण या जैसे समाज, चाहे वह परिवार, शहर, राज्य या देश हो, संरचना के अस्तित्व को दर्शाता है। सामाजिक संरचना के नियमों, प्रतिबंधों, सीमाओं और विश्वासों का एक सेट होता है, जो व्यवहार का एक कोड बन जाता है, जो उन तरीकों को सीमित करता है जिसमें उस सामाजिक संरचना के भीतर व्यक्ति खुद को व्यक्त नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा सामाजिक संरचना की अधिकांश सीमाएँ हमारे जन्म से पहले ही स्थापित हो गई थी। दूसरे शब्दों में, जब तक हम में से कोई भी यहाँ जन्म लेता है, तब तक हमारी व्यक्तिगत अभिव्यक्ति को नियंत्रित करने वाली अधिकांश सामाजिक संरचना बन जाती है और हमें अच्छी तरह से घेर लेती है। यहाँ यह देखना आसान है कि एक समाज की संरचना की आवश्यकता क्यों है, जहाँ व्यक्ति की आत्म अभिव्यक्ति की आवश्यकता संघर्ष पैदा करती हो। प्रत्येक व्यक्ति जो Trading की कला में महारत हासिल करना चाहता है, वह हमेशा इस फंडामेंटल कंफ्लिक्ट का सामना करता ही है।
लेखक सबसे पूछना चाहते हैं कि इस पृथ्वी ग्रह पर पैदा होने वाले प्रत्येक बच्चे में एक विशेषता, जो व्यक्तिगत अभिव्यक्ति का एक आम रूप है, फिर चाहे वह किसी भी स्थान, संस्कृति या सामाजिक स्थिति में पैदा हुआ हो, जिसका उत्तर जिज्ञासा है। हर बच्चा जिज्ञासु होता है, हर बच्चा सीखने के लिए उत्सुक होता है। उन्हें हम लर्निंग मशीन भी कह सकते हैं। जिज्ञासा की प्रकृति पर विचार करें, अपने सबसे फंडामेंटल लेवल पर यह एक फोर्स है और विशेष रूप से यह इनर डायरेक्ट फोर्स यानी एक आंतरिक निर्देशित बल है, जिसका अर्थ है कि किसी बच्चे को कुछ सीखने के लिए प्रेरित करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। अगर हम उन्हें उनके दम पर छोड़ दें तो बच्चे स्वाभाविक रूप से अपने आसपास का पता लगाएँगे और उसे पहचानेंगे। इस इनर डायरेक्ट फोर्स का अपना भी एक एजेंडा होता है। दूसरे शब्दों में, भले ही सभी बच्चे जिज्ञासु हों, लेकिन सभी बच्चे स्वाभाविक रूप से समान चीज़ों को लेकर उत्सुक नहीं होते हैं। हम में से प्रत्येक के अंदर कुछ है जो हमारी अवेयरनेस यानी जागरूकता को डायरेक्ट करता है। यहाँ तक कि शिशुओं को भी पता होता है कि वे क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते हैं। लेकिन जब वयस्क व्यक्ति बच्चों के इस व्यक्तित्व के इस अनूठे प्रदर्शन को देखते हैं तो वे आमतौर पर आश्चर्यचकित हो जाते हैं। वे मानते हैं कि शिशुओं के अंदर कुछ ऐसा नहीं है जो उन्हें विशिष्ट रूप से उनके जैसा बनाता है। शिशु किस तरह से अपने व्यक्तित्व को व्यक्त करते हैं, उनके वातावरण में ऐसा क्या होता है, या वे उन्हें कैसे दोहराते हैं। लेखक इस आंतरिक निर्देशित मार्गदर्शन को प्राकृतिक आकर्षण का बल कहते हैं। नेचुरल अट्रैक्शन केवल वे चीज़ें हैं जिनके बारे में हम स्वाभाविक या भावुक रुचि महसूस करते हैं। हमारा एक बड़ा और डाइवर्स यानी विविधतापूर्ण संसार है, जो हम में से प्रत्येक के बारे में जानने और अनुभव करने के लिए बहुत कुछ प्रदान करता है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम में से प्रत्येक में सीखने या अनुभव करने में एक स्वाभाविक या भावुक रुचि हो। हमारे अंदर कुछ तो ऐसा इंटरनल मैकेनिज्म यानी आंतरिक तंत्र है जो हमें नेचुरली सिलेक्टिव यानी स्वाभाविक रूप से चयनात्मक बनाते हैं। यदि हम इस बारे में सोचें तो लेखक कहते हैं कि उन्हें यकीन है कि आप ऐसा करने के लिए कई चीज़ों को सूचीबद्ध कर सकते हैं, या हो सकता है कि आपको इसमें कोई दिलचस्पी भी न हो। आप यह भी कर सकते हैं कि आप उन चीज़ों की एक और सूची भी बना सकते हैं जिसमें आप केवल मामूली रूप से इंटरेस्ट रखते हैं, और आप उन सभी चीज़ों को सूचीबद्ध भी कर सकते हैं जिनके बारे में आप पैशनेट हैं। निश्चित रूप से इंटरनल लेवल बढ़ने के साथ साथ लिस्ट छोटी होती जाती है। तो फिर आखिर यह पैशन आता कहाँ से है?
लेखक का व्यक्तिगत रूप से इस बारे में मानना है कि यह हमारे अस्तित्व के गहरे स्तर से आता है, जहाँ हमारी वास्तविक पहचान का लेवल होता है। यह हमारे उस हिस्से से आता है जो हमारे सामाजिक उत्थान के परिणाम स्वरूप प्राप्त विशेषताओं और व्यक्तिगत लक्षणों से परे है। संघर्ष की क्षमता हमारे अस्तित्व के सबसे गहरे स्तर पर मौजूद है। जिस सामाजिक संरचना में हम जन्म लेते हैं, वह इन इनर डायरेक्ट नीड्स और इंटरेस्ट के प्रति सेंसिटिव नहीं हो सकती है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप बेहद प्रतिस्पर्धी एथलीटों के परिवार में पैदा हुए हैं, लेकिन आपको लगता है कि आपकी रुचि शास्त्रीय संगीत या कला में है तो आपके पास प्राकृतिक एथलीट क्षमता भी हो सकती है, लेकिन एथलीट कार्यक्रमों में भाग लेने में आपकी कोई वास्तविक दिलचस्पी नहीं हो सकती। तब क्या यहाँ संघर्ष की कोई संभावना है? एक विशिष्ट परिवार में पैदा होने पर परिवार के अधिकांश सदस्य आपके भाइयों, बहनों या माता पिता के नक्शे कदम पर चलने के लिए आप पर बहुत दबाव डालेंगे। वे आपको अपने तरीके सीखने और अपनी एथलेटिक क्षमता का अधिकतम लाभ उठाने के लिए हर संभव कोशिश करते हैं। वे गंभीरता से आपको किसी भी अन्य रुचियों में जाने के लिए आपको हतोत्साहित करते हैं, लेकिन आप जो चाहते हैं, वह करते हैं, क्योंकि आप नहीं चाहते कि वे इसके लिए मना करें, लेकिन इसी समय आपको लगता है कि वे जो करना चाहते हैं, वह आपको सही नहीं लगता। हालाँकि आपने जो कुछ भी सीखा है, इसके पक्ष में आपने बहुत तर्क दिए हैं कि आपके एथलीट बनने में समस्या यह है कि आप अपने आप को एथलीट महसूस ही नहीं करते हैं। जिन संघर्षों के परिणाम स्वरूप हमने जो हम होना चाहते हैं, वह सीखा है और जो भावना हमारे गहरे स्तर पर रेजोनेंट होती है, वह बिल्कुल भी असामान्य नहीं है। लेखक चाहते हैं कि बहुत से यानी अधिकांश लोग जो एक परिवार और सांस्कृतिक वातावरण में बड़े होते हैं, अगर थोड़ा कोई भी हमारे उद्देश्य में गैर विवादास्पद समर्थन देता है, जिसमें हम खुद को व्यक्त करना चाहते हैं तो यह कितना सही होगा। लेकिन समर्थन की कमी केवल प्रोत्साहन की अनुपस्थिति ही नहीं है, बल्कि यह उतना ही गहरा हो सकता है, जितना किसी विशेष तरीके से स्पष्ट रूप से इनकार करना, जिसमें हम खुद को व्यक्त करना चाहते हैं। उदाहरण के लिए, आइए एक सामान्य स्थिति देखें। एक बच्चा जिसने अपने जीवन में पहली बार इस बात को नोटिस किया, जिसे हम कॉफ़ी टेबल पर फूलदान कहते हैं, वह उत्सुक है, जिसका अर्थ है कि उसमें एक आंतरिक बल है जो उसे इस वस्तु का अनुभव करने के लिए मजबूर कर रहा है। एक अर्थ में यह ऐसा है जैसे यह बल उसके दिमाग में एक शून्य पैदा करता है, जिसे उसकी रुचि के उद्देश्य से भरना पड़ता है।
इसलिए वह फूलदान पर ध्यान केंद्रित करता है और जानबूझकर इरादे के साथ कमरे में फर्श के विशाल विस्तार से कॉफ़ी टेबल तक क्रॉल करता है। जब वह वहाँ पहुँचता है तो वह अपने पैरों से मेज के किनारे तक पहुँच जाता है। अपने संतुलन को बनाए रखने के लिए मेज पर एक हाथ के साथ उसका दूसरा हाथ इस बात को छूने के लिए पहुँचता है, जिसे उसने कभी अनुभव नहीं किया है। बस उसी क्षण वह कमरे के पार से एक चीख सुनता है, नहीं नहीं, इसे मत छूना। बच्चा चौंक कर अपने बट पर वापस गिरता है और रोना शुरू कर देता है। ज़ाहिर है, यह एक बहुत ही सामान्य घटना है और यह पूरी तरह से अपरिहार्य है। बच्चों को इस बात की कोई जानकारी नहीं होती है कि उसने खुद को क्यों घायल किया है या फूलदान जैसी चीज़ कितनी मूल्यवान है। वास्तव में यह सीखना कि क्या सुरक्षित है और क्या नहीं है। हालाँकि यहाँ पर कुछ एक्सटर्नल इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल डायनामिक्स हैं जो हमारे जीवन पर बाद में प्रभावी ढंग से Trading करने के लिए आवश्यक अनुशासन और ध्यान केंद्रित करने की हमारी क्षमता पर सीधा प्रभाव डालते हैं। जब हम चाहते हैं कि जिस तरह से हम खुद को व्यक्त करने के अवसर से वंचित हैं या हम खुद को एक तरह से अभिव्यक्त करने के लिए मजबूर कर रहे हैं तो क्या होता है जो नेचुरल सिलेक्शन प्रोसेस के अनुरूप नहीं है? यह अनुभव परेशान करता है। अपसेट होने का अर्थ है एक असंतुलन। लेकिन क्या यह वास्तव में संतुलन से बाहर होना है? संतुलन से बाहर होने के लिए कुछ ऐसा होना चाहिए जो पहले स्थान पर संतुलन या बराबर अनुपात में हो। यह कुछ डिस्टेंस की सापेक्ष डिग्री है जो हमारे आंतरिक, मानसिक वातावरण और बाहरी वातावरण के बीच मौजूद है, जहाँ हम अपने जीवन का अनुभव करते हैं। दूसरे शब्दों में, हमारे मानसिक वातावरण में हमारी जरूरतें और इच्छाएँ उत्पन्न होती हैं, लेकिन वे पूरी होती है बाहरी वातावरण में। यदि ये दो वातावरण एक दूसरे के साथ कनेक्शन में है तो हम आंतरिक संतुलन की स्थिति में हैं और हम संतुष्टि या खुशी की भावना महसूस करते हैं। यदि ये वातावरण एक दूसरे के कनेक्शन में नहीं है तो हम असंतोष, क्रोध और निराशा का अनुभव करते हैं, या जिसे आमतौर पर भावनात्मक दर्द कहा जाता है। अब हम जो चाहते हैं या किसी विशेष तरीके से खुद को व्यक्त करने की स्वतंत्रता से दूर हो जाते हैं, वह हमें भावनात्मक पीड़ा का अनुभव करा सकता है। लेखक का व्यक्तिगत सिद्धांत है कि जरूरतें और इच्छाएँ मानसिक रिक्तता पैदा करती है। जिस ब्रह्मांड में हम रहते हैं, वहाँ एक शून्य को बर्दाश्त न करने की एक स्वाभाविक प्रवृत्ति है और इसे भरने के लिए हर समय कोई मौजूद रहता है। एक बोतल से हवा को बाहर निकालें और फिर देखें, आपके जीभ और होंठ बोतल के मुँह पर चिपक जाएँगे, क्योंकि आपने एक वैक्यूम बनाया है जिसे अब भरना होगा। आवश्यकता सभी आविष्कार की जननी है।
और अभिव्यक्ति के पीछे की गतिशीलता क्या है? एक मान्यता जो एक मानसिक शून्य पैदा करती है, वह ब्रह्मांड प्रेरक विचारों से भर जाएगा। लेकिन जब तक आपका मन ग्रहणशील होगा, विचार बदले में आंदोलन और अभिव्यक्ति को प्रेरित कर सकते हैं, जो उस आवश्यकता की पूर्ति में परिणित होते हैं। इस संबंध में लेखक को लगता है कि हमारा मानसिक वातावरण ब्रह्मांड की तरह बड़े पैमाने पर काम करता है। एक बार जब हम किसी आवश्यकता या इच्छा को पहचान लेते हैं तो हम बाहरी वातावरण में एक अनुभव के साथ वैक्यूम को भरने के लिए आगे बढ़ते हैं। यदि हमें इस आवश्यकता या इच्छा की वस्तु को आगे बढ़ाने के अवसर से वंचित किया जाता है तो इसका शाब्दिक अर्थ है कि हम पूरे नहीं हैं, या यह कि कुछ गायब है जो हमें असंतुलन या भावनात्मक दर्द की स्थिति में डालता है। एक बच्चे से वह खिलौना छीन लें जिसके साथ वह खेल नहीं रहा है, तब उसकी सार्वभौमिक प्रतिक्रिया भावनात्मक दर्द होगी। जब हम 18 वर्ष के हो जाते हैं, तब तक हम लगभग 6570 दिन पृथ्वी पर रहे हैं। औसतन हर बच्चा यह हर दिन कितनी बार सुनता है, जैसे कि नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते, आप इसे इस तरह से नहीं कर सकते, आपको इसे इस तरह करना होगा, अभी नहीं, मुझे इसके बारे में सोचने दो, मैं आपको बता दूंगा, यह नहीं किया जा सकता। आपको क्या लगता है कि आप यह कर सकते हैं? आपको करना होगा, आपके पास कोई विकल्प नहीं है। ये कुछ अपेक्षाकृत अच्छे तरीके हैं जिन्हें हम सभी ने बड़े होने के साथ साथ सुना है। यानी कि अगर हम एक दिन में केवल एक या दो बार ही इन्हें सुनते हैं, तब भी वयस्क होने तक कई हजार इनकारों को हम सुन चुके होते हैं। लेखक इन्हें लैंड ऑफ एक्सपीरियंस यानी सीखने के डिनाइड इम्पल्स कहते हैं। ये एक आंतरिक जरूरत पर आधारित है जो हमारी पहचान के गहरे हिस्से से उत्पन्न होती है, जिसे हम नेचुरल सिलेक्शन प्रोसेस कहते हैं। इन सभी इम्पल्सेस का क्या होता है जिन्हें अस्वीकार कर दिया गया है या अधूरा छोड़ दिया गया है? क्या वे खत्म हो जाते हैं? अगर वे खत्म नहीं होते तो क्या हमारे मानसिक वातावरण को वापस संतुलन में लाने के लिए इनसे तालमेल बैठाया जा सकता है? क्या हमारे मानसिक वातावरण को वापस संतुलन में लाया जा सकता है? इसकी कई तकनीकें हैं। सबसे स्वाभाविक और विशेष रूप से एक बच्चे के लिए इसकी सबसे नेचुरल प्रतिक्रिया बस रोना है। इन नकारे गए अधूरे इम्पल्सेस को समेटने के लिए रोना एक नेचुरल मैकेनिज्म यानी प्राकृतिक तरीका है। वैज्ञानिक शोधकर्ताओं ने आंसुओं में नेगेटिव रूप से चार्ज्ड आयन खोजा है। यदि इसके प्राकृतिक पाठ्यक्रम को लेने की अनुमति दी जाती है तो रोना हमारे दिमाग में नकारात्मक रूप से चार्ज की गई ऊर्जा को बाहर निकाल देता है और हमें संतुलन की स्थिति में वापस ला देता है, भले ही मूल इम्पल्सेस कभी पूरा नहीं हुआ था।
समस्या यह है कि ज़्यादातर समय घटनाओं को उनकी प्राकृतिक रूप से लेने की अनुमति नहीं होती है और इनकार किए गए आवेगों को कभी भी मेल नहीं किया जाता है। ऐसे कई कारण हैं कि वयस्क लोग इसे पसंद नहीं करते हैं, जब उनके बच्चे विशेष रूप से जब लड़के रोते हैं और इस व्यवहार को हतोत्साहित करने के लिए वे सब कुछ करते हैं। ऐसे कई कारण हैं कि वयस्क बच्चों को यह समझाने की जहमत नहीं उठाएँगे कि उन्हें ऐसा कुछ करने के लिए क्यों मजबूर किया जा रहा है जो वे नहीं करना चाहते। यदि वयस्क प्रयास करते हैं तो भी कोई आश्वासन नहीं है कि वे असंतुलन से निपटने के लिए प्रयास प्रभावी होंगे। यदि इन आवेगों में सामंजस्य नहीं है तो क्या होगा? ये तब तक एक्यूमुलेट होते रहते हैं जब तक आमतौर पर यह संख्या एक एडिक्टिव और कंपल्सिव बिहेवियर पैटर्न के रूप में प्रकट होते हैं। इस मामले में थंब रूल बहुत ही ढीला है। बचपन में हम मानते थे कि हम इस बात से वंचित थे कि हम आसानी से चाइल्डहुड के अडिक्ट हो जाएँगे, जैसे खुद पर ध्यान आकर्षण करने के लिए सबसे ज़्यादा ध्यान देंगे। इसका सबसे आम कारण यह है कि वे मानते हैं कि जब वे बच्चे थे तब उन्हें दूसरों से पर्याप्त ध्यान नहीं मिला था, जब यह उनके लिए महत्वपूर्ण था। किसी भी मामले में वंचित और अनसुलझे मामले इमोशनल एनर्जी बन जाती है, जो उन्हें नशे से संतुष्ट होने वाले तरीकों से व्यवहार करने के लिए मजबूर करती है। इन असंबंधित, अस्वीकृत आवेगों जो हम सभी में मौजूद हैं, इसके बारे में समझने के लिए हमारे पास ऐसा क्या महत्वपूर्ण है कि वे हमारे Trading पर केंद्रित रहने के लिए अनुशासित, सुसंगत दृष्टिकोण रखने की हमारी क्षमता को कैसे प्रभावित करते हैं। हमें अपने बिहेवियर को Trading एनवायरनमेंट में प्रभावी ढंग से चलाने के लिए, इसे डायरेक्ट करने के लिए नियमों और सीमाओं की आवश्यकता होती है। यह बिज़नेस का एक सरल तथ्य है कि इसमें ऐसी संभावित परिस्थितियाँ हमेशा मौजूद रहती हैं जो अपने आप को भारी नुकसान पहुँचाने के लिए हमेशा तैयार रहती है। वह नुकसान जो उस अनुपात से बाहर हो जो हम सोच सकते हैं। कई तरह के ट्रेड हैं जिनमें नुकसान का जोखिम असीमित है। खुद को नुकसान पहुँचाने की संभावना से रोकने के लिए हमें अपने बिहेवियर को गाइड करने वाले पर्सपेक्टिव के रूप में एक इंटरनल स्ट्रक्चर बनाने की आवश्यकता है, ताकि हम हमेशा अपने हित में कार्य कर सकें। यह स्ट्रक्चर हम में से प्रत्येक के अंदर मौजूद है, क्योंकि समाज के विपरीत मार्केट इसे प्रोवाइड नहीं करता है। मार्केट हमें बिहेवियर के पैटर्न के रूप में स्ट्रक्चर प्रदान करती है, जो इस ओर इंडिकेट करते हैं कि कब खरीदने का या कब बेचने का अवसर मौजूद है। लेकिन यह वह जगह है जहाँ पर एक सिंपल इंडिकेशन के साथ स्ट्रक्चर समाप्त हो जाता है। अन्यथा हर व्यक्ति के दृष्टिकोण से आपके बिहेवियर को डायरेक्ट करने के लिए कोई फॉर्मल रूल नहीं है और उस हर वर्चुअल एक्टिविटी जिसमें हम भाग लेते हैं, उसकी न तो कोई शुरुआत है, न ही मिडल और न ही कोई अंत है। यह गहन मनोवैज्ञानिक प्रभाव के साथ एक अत्यंत महत्वपूर्ण अंतर है। मार्केट एक धारा की तरह है, जो निरंतर गति में बह रही है। यह न तो इंतज़ार करती है, न ही रुकती है और न ही शुरू होती है। जब मार्केट बंद होती है, तब भी प्राइस मोशन में यानी गति में रहते हैं। इस बात का यहाँ कोई नियम नहीं है कि किसी भी दिन का ओपनिंग प्राइस पहले दिन के क्लोजिंग प्राइस के बराबर होना चाहिए। समाज में हम जो कुछ भी करते हैं, वह हमें इस तरह से तैयार नहीं करता है कि हम बाउंड्री लेस एनवायरनमेंट में प्रभावी ढंग से कार्य करने के लिए तैयार हो सकें। यहाँ तक कि जुए के खेल में भी बिल्ट इन स्ट्रक्चर है, जो उन्हें Trading से बहुत अलग बनाते हैं और बहुत कम खतरनाक भी। उदाहरण के लिए, अगर हम ब्लैंक चेक खेलने का फैसला करते हैं तो सबसे पहले हमें यह तय करना होगा कि हम कितना दांव चल सकते हैं या जोखिम उठा सकते हैं। यह एक ऐसा ऑप्शन है जो खेल के नियमों द्वारा हमें बनाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। यदि हम इसका चुनाव नहीं करते हैं तो हम अपने आप ही खेल से बाहर हो जाते हैं। लेकिन Trading में कोई भी सिवाय आपके, आपको पहले से इस बात के लिए फिक्स होने के लिए मजबूर करने वाला नहीं है कि आपका जोखिम क्या है। वास्तव में हमारे पास जो कुछ भी है, वह एक लिमिटलेस एनवायरनमेंट है, जहाँ किसी भी समय कुछ भी हो सकता है। यहाँ केवल कंसिस्टेंट विनर ही किसी ट्रेड में इन्वेस्ट करने से पहले अपने रिस्क को कैलकुलेट कर सकता है। बाकी सभी के लिए एडवांस में रिस्क को कैलकुलेट करना आपको इस वास्तविकता का सामना करने के लिए मजबूर करेगा कि प्रत्येक ट्रेड का एक ही संभावित परिणाम होता है और वह है अपने इन्वेस्ट किए गए पैसे का खोना। लगातार हारने वाले वास्तविकता को स्वीकार करने से बचने के लिए कुछ भी करते हैं, चाहे वह कितना भी अच्छा ट्रेड क्यों न हो, वह वहाँ भी हार सकता है। एक एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बिना एक विशिष्ट व्यापारी को अन्यथा सोचने के लिए मजबूर करना, जो किसी भी संख्या में औचित्य, तर्कसंगतता और अति संवेदनशील तर्क के लिए अति संवेदनशील है, जो उसे एक ट्रेड में एंट्री करने की परमिशन तो देगा, यह विश्वास करते हुए कि वह हार नहीं सकता, तभी वह आने वाली अप्रासंगिक रिस्क का निर्धारण करता है। सभी प्रकार के गैम्बलिंग गेम्स में स्पेसिफाइड शुरुआत, मध्य और एंडिंग एक एक इवेंट के सीक्वेंस पर आधारित होते हैं, जो आउटकम लाने वाले कारणों को निर्धारित करते हैं। एक बार जब आप तय कर लेते हैं कि आप इसमें भाग लेने जा रहे हैं, तो आप इस अवधि के लिए अपना मन नहीं बदल सकते हैं। लेकिन यह Trading में सच नहीं है। Trading में कीमतें लगातार गति में रहती है। इसमें कुछ भी तब तक शुरू नहीं होता जब तक यह तय नहीं करते और यह तब तक जारी रहता है जब तक आप चाहते हैं, लेकिन यह जब तक बंद नहीं होता जब तक आप इसे खत्म नहीं करना चाहते। भले ही आप किसी भी प्लानिंग, प्रोजेक्ट या काम को करना चाहते हो, इसमें साइकोलॉजिकल फैक्टर आते रहते हैं जिससे आप विचलित हो जाते हैं और अपना मन बदल लेते हैं। आप डर जाते हैं या अति आत्मविश्वास से ग्रस्त हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में, इससे आप उन तरीकों से व्यवहार करते हैं जो अनियमित और अनपेक्षित है, क्योंकि जुए के खेल का एक औपचारिक अंत होता है। यह भाग लेने वाले को हारने के लिए मजबूर करते हैं। यदि कोई एक लगातार लूजर है तो वह ऐसा करने के लिए एक सचेत निर्णय लेने के बिना हार नहीं सकते। प्रत्येक गेम का अंत एक नए गेम की शुरुआत का कारण बनता है और आप अपने एसेट को अधिक सक्रिय रूप से अपने वॉलेट में पहुंचाने या हारने के रिस्क के अधीन होते हैं। Trading का कोई औपचारिक अंत नहीं है। मार्केट आपको तब तक Trading से बाहर नहीं ले जाएगा जब तक आपके पास Trading खत्म करने के लिए उचित मेंटल स्ट्रक्चर नहीं होता है, जो हमेशा आपके सर्वोत्तम हित में होता है। तब वह एक निष्क्रिय हारा हुआ व्यक्ति बन सकता है। इसका मतलब है कि एक बार जब आप हारने वाले ट्रेड में होते हैं, तब तक आपको हारने के लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आपको देखना भी नहीं है। आप बस स्थिति को नजरअंदाज कर सकते हैं और मार्केट आपसे आपका सब कुछ ले जाएगा और बहुत कुछ। Trading के कई विरोधाभासों में से एक यह है कि यह एक ही समय में आपको एक गिफ्ट और एक ही साथ में अभिशाप भी दे सकता है। गिफ्ट ऐसा होता है जो शायद आपके जीवन में आपको पहली बार मिला हो, यानी आप जो कुछ भी करते हैं उसका पूरा नियंत्रण आपके हाथ में हो सकता है। और अभिशाप यह है कि आपके व्यवहार का मार्गदर्शन या स्ट्रक्चर बनाने के लिए कोई बाहरी नियम या सीमाएं नहीं होंगी। Trading वातावरण की असीमित विशेषताओं के लिए आवश्यक है कि हम संयम और आत्म संयम की कुछ डिग्रियों के साथ काम करें, जब कम से कम यदि हम लगातार सफलता के कुछ उपाय बनाना चाहते हैं। हमारे बिहेवियर को डायरेक्ट करने के लिए जिस स्ट्रक्चर की आवश्यकता होती है, वह स्वतंत्र इच्छा के एक सचेत कार्य के रूप में हमारे दिमाग में उत्पन्न होती है और यहीं से कई समस्याएं शुरू भी हो जाती हैं। लेखक आगे कहते हैं कि उन्हें अभी तक Trading में रुचि रखने वाले उन व्यक्तियों का सामना नहीं करना पड़ा है जिन्होंने नियमों का एक सेट बनाने की धारणा का विरोध नहीं किया हो। प्रतिरोध हमेशा कभी भी खत्म नहीं होता है। इसके विपरीत यह आमतौर पर बहुत सूक्ष्म होता है। हम एक ओर तो सहमत होते हैं कि नियम समझ में आ गए हैं, लेकिन वास्तव में जो कुछ भी सुझाया या सिखाया जा रहा है उसे करने का हमारा कोई इरादा नहीं होता है। यह प्रतिरोध तीव्र हो सकता है और इसका एक लॉजिकल सोर्स भी होता है।
हमारे दिमाग में अधिकांश स्ट्रक्चर हमारे सामाजिक पालन पोषण के परिणाम स्वरूप हमें मिले हैं, जो अन्य लोगों द्वारा दिए गए विकल्पों पर आधारित होते हैं। दूसरे शब्दों में, यह हमारे दिमाग में प्लांट किए गए हैं, न कि हमारे दिमाग में उत्पन्न हुए हैं। यह एक बहुत महत्वपूर्ण अंतर है। हमारे विचार बनाने की प्रक्रिया में हमारे स्वयं के प्रत्यक्ष अनुभव के माध्यम से हमारे अस्तित्व की प्रकृति को रिप्लेस करने, व्यक्त करने और जानने के लिए हमारे कई नेचुरल इम्पल्सेस से इनकार कर दिया गया था। इनमें से कई इनकार किए गए इम्पल्सेस में कभी भी सामंजस्य नहीं था, जो अभी भी हमारे अंदर निराशा, क्रोध, अपराध या यहाँ तक कि नफरत के रूप में मौजूद है। इन नकारात्मक भावनाओं का स्टॉक हमारे मानसिक वातावरण के अंदर एक शक्ति के रूप में कार्य करता है, जिससे हमें ऐसी किसी भी चीज़ का विरोध करना पड़ता है, जो हमें अपनी इच्छा के अनुसार और जब भी हम चाहते हैं, तब वह करने की स्वतंत्रता से हमें वंचित कर देती है। दूसरे शब्दों में कहें तो जिस कारण से हम पहली बार अपनी रचनात्मक अभिव्यक्ति की असीमित स्वतंत्रता से Trading करने के लिए आकर्षित होते हैं, तब एक ही कारण है कि हम नियमों और सीमाओं के प्रकार बनाने के लिए एक प्राकृतिक प्रतिरोध महसूस करते हैं, जो हमारे व्यवहार को उचित रूप से डायरेक्ट कर सकते हैं। यह ऐसा है जैसे हमने एक स्वप्न लोक पाया है, जिसमें पूर्ण स्वतंत्रता है, और फिर कोई व्यक्ति हमें कंधे पर टैप करता है और कहता है, अरे, आपको नियम बनाने होंगे और यही नहीं, आपको अनुशासन का पालन करना होगा। हमें नियमों की आवश्यकता सही अर्थों में हो सकती है, लेकिन इन नियमों को बनाने के लिए प्रेरणा उत्पन्न करना मुश्किल हो सकता है, जब हम उनमें से अधिकांश से आज़ाद होने की कोशिश कर रहे हों। यह आमतौर पर एक Trading अथॉरिटी द्वारा स्थापित और पालन करने के लिए हमारे प्रतिरोध के स्रोत को तोड़ने का एक बड़ा सौदा है, जो संगठित, सुसंगत है और विवेकपूर्ण मनी मैनेजमेंट निर्देशों को दर्शाता है। अब लेखक यह नहीं कह रहे हैं कि आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के लिए अपनी सभी पिछली निराशाओं को समेटना होगा, क्योंकि यह तब ऐसा नहीं है जब आप निश्चित रूप से सफ़र नहीं कर रहे हैं। लेखक ने कई ट्रेडर्स के साथ काम किया है, जिन्होंने कंसिस्टेंटली अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव किया है और अपने डिनाइड इंपल्सेस के बैकलॉग को समेटने के लिए कुछ भी नहीं किया हो। यहाँ लेखक यह कह रहे हैं कि आप इस बात के लिए तैयार नहीं हो सकते हैं कि आप उस मेंटल स्ट्रक्चर को बनाने में कितना प्रयास और ध्यान केंद्रित कर सकते हैं, जो नकारात्मक प्रभाव से प्रभावित होने वाले क्षतिपूर्ति की भरपाई करता है, जो एक ट्रेडर के रूप में आपकी सफलता व स्किल को स्टेबल करने की आपकी क्षमता पर निर्भर करता है।
Trading को इमीडिएट आउटकम के साथ शुद्ध, बिना लाइसेंस की व्यक्तिगत पसंद के रूप में जाना जा सकता है। याद रखें, जब तक हम शुरू करने का फैसला नहीं करते, तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। यह तब तक बना रहता है जब तक हम चाहते हैं, और यह तब तक खत्म नहीं होता जब तक हम रुकने का फैसला नहीं करते। ये सभी शुरुआत, मध्य और अंत में उपलब्ध जानकारी की हमारी इंटरप्रिटेशन का परिणाम है कि हम अपने इंटरप्रिटेशन को कार्य करने के लिए कैसे चुनते हैं। हम यह चाहते हैं कि हमें यह चुनाव करने की स्वतंत्रता हो, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम परिणामों के लिए ज़िम्मेदारी स्वीकार करने के लिए तैयार हैं। जो ट्रेडर अपनी इंटरप्रिटेशन और कार्यों के परिणामों के लिए ज़िम्मेदारी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है, वे खुद को तब एक दुविधा में पाएँगे जहाँ कोई ऐसी गतिविधि में कैसे भाग ले सकता है जो उसकी पसंद की पूर्ण स्वतंत्रता की अनुमति देता है और एक ही समय में ज़िम्मेदारी लेने से बचें, लेकिन ये विकल्प अप्रत्याशित है और किसी को पसंद भी नहीं है। Trading की कठिन वास्तविकता यह है कि यदि आप निरंतरता बनाना चाहते हैं तो आपको इस आधार से शुरू करना होगा कि परिणाम चाहे जो भी हो, आप उनके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार होंगे। यहाँ कुछ लोगों की ज़िम्मेदारी का लेवल यह होता है कि वे ट्रेडर बनने से पहले यह तय कर लेते हैं। ज़िम्मेदारी से बचने का तरीका इस एक Trading शैली को अपनाना है जो सभी इरादों और उद्देश्यों के लिए रैंडम हो, कि मैं बेतरतीब ढंग से प्लान ट्रेडों या ट्रेडों के रूप में रैंडम ट्रेड को परिभाषित करता हूँ, जो बिल्कुल भी प्लान्ड नहीं है। एक असंगठित दृष्टिकोण है जो मार्केट के वेरिएबल के असीमित सेट को ध्यान में रखता है, जो आपको यह पता लगाने की अनुमति नहीं देता है कि कंसिस्टेंट बेस पर क्या काम करता है और क्या नहीं करता है। रैंडमनेस बिना रिस्पॉन्सिबिलिटी के अनस्ट्रक्चर्ड फ्रीडम की तरह होती है। जब हम अच्छी तरह से वेल डिफाइंड प्लान के बिना और अनलिमिटेड सेट ऑफ़ वेरिएबल के साथ Trading करते हैं तो उन ट्रेडों के लिए क्रेडिट लेना बहुत आसान होता है, जो हमारी पसंद के हिसाब से बदल जाते हैं, क्योंकि वहाँ कुछ विधि मौजूद थी। उसी समय उन ट्रेडों के लिए ज़िम्मेदारी लेने से बचना आसान है, जो हम चाहते थे कि इस तरह से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि हमेशा कुछ वेरिएबल होते हैं, जिनके बारे में हम नहीं जानते थे और इसलिए पहले से विचार नहीं कर सकते थे। यदि मार्केट्स का व्यवहार वास्तव में रैंडम था तो यह मुश्किल नहीं होगा कि निरंतरता बनाना असंभव नहीं है। यदि कंसिस्टेंट होना असंभव है तो हमें वास्तव में ज़िम्मेदारी लेने की ज़रूरत नहीं है। इस तर्क के साथ समस्या यह है कि मार्केट्स का हमारा प्रत्यक्ष अनुभव हमें कुछ अलग बनाता है। समान व्यवहार पैटर्न खुद को बार बार प्रस्तुत करते हैं, भले ही प्रत्येक व्यक्तिगत पैटर्न का परिणाम रैंडम हो। पैटर्न की एक श्रृंखला का परिणाम कंसिस्टेंट यानी स्टैटिकली रिलायबल है।
यह एक विरोधाभास है, लेकिन जिसे आसानी से एक अनुशासित, संगठित और सुसंगत दृष्टिकोण के साथ हल किया जा सकता है। लेखक ने ऐसे अनगिनत ट्रेडर्स के साथ काम किया है, जो अगले दिन के लिए मार्केट विश्लेषण और योजना बनाने में घंटों बिताएँगे, लेकिन जिन ट्रेडों में उन्होंने इन्वेस्ट किया, वे आमतौर पर दोस्तों या ब्रोकरों के सुझाव के विचार थे। लेखक कहते हैं कि शायद आपको यह बताने की ज़रूरत नहीं है कि जिन ट्रेडों की उन्होंने मूल रूप से योजना बनाई थी, लेकिन उन पर कार्रवाई नहीं की, जो आमतौर पर दिन के बड़े विजेता रहे थे। यह एक क्लासिकल उदाहरण है कि हम कैसे अनस्ट्रक्चर्ड रैंडम ट्रेड के लिए अति संवेदनशील हो जाते हैं, क्योंकि हम ज़िम्मेदारी से बचना चाहते हैं। जब हम अपने विचारों पर कार्य करते हैं तो हम अपनी रचनात्मक क्षमताओं को लाइन में लगाते हैं और हमें इस बात पर तुरंत प्रतिक्रिया मिलती है कि हमारे विचारों ने कितना अच्छा काम किया था। किसी भी असंतोषजनक परिणाम को दूर करना बहुत मुश्किल है। दूसरी ओर, जब हम एक अनप्लान्ड रैंडम ट्रेडिंग में प्रवेश करते हैं तो यह बहुत आसान होता है कि अपनी गलतियों के लिए किसी एक दोस्त या दलाल को दोष देकर ज़िम्मेदारी से पल्ला झाड़ लेना। Trading की प्रकृति के बारे में कुछ और भी है जो उस ज़िम्मेदारी से बचना आसान बनाता है, जो बेतरतीब ढंग से ट्रेडिंग के पक्ष में स्ट्रक्चर बनाने के साथ आती है। यह तथ्य है कि किसी भी ट्रेड में विजेता होने की क्षमता होती है, यहाँ तक कि एक बड़ा विजेता भी बना जा सकता है। यह बड़ा विजेता आपके रास्ते में आ सकता है, चाहे आप एक महान विश्लेषक हों या एक घटिया, आप ज़िम्मेदारी लेते हैं या नहीं। यह एक अनुशासित दृष्टिकोण बनाने का प्रयास करता है जो एक कंसिस्टेंट विजेता बनने के लिए आवश्यक है। लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं, अनुशासनहीनता रैंडम दृष्टिकोण के साथ ट्रेडिंग के पक्ष में इस तरह के मानसिक कार्य से बचना बहुत आसान है। बंदरों पर रैंडम अवार्ड्स को लेकर साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स पर कई अध्ययन किए गए हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप एक बंदर को एक कार्य करना सिखाते हैं और लगातार हर बार कार्य करने पर उसे पुरस्कृत करते हैं, तो बंदर तेज़ी से एफर्ट्स के साथ एक स्पेसिफिक आउटकम के साथ जोड़ना सीखता है। यदि आप इसे कार्य करने के लिए पुरस्कृत करना बंद कर देते हैं, तो बहुत कम समय में बंदर बस कार्य करना बंद कर देगा। यह आपकी ऊर्जा को कुछ ऐसा करने में बर्बाद नहीं करेगा जो अब सीख चुका है और इसके लिए पुरस्कृत नहीं किया जाएगा। हालाँकि अगर आप एक कंसिस्टेंट के बजाय एक विशुद्ध रूप से रैंडम शेड्यूल पर काम करते हैं, तो इनाम के बिना बंदर की प्रतिक्रिया बहुत अलग होगी। अगर आप इनाम की पेशकश करना बंद कर देते हैं, तो तब कोई रास्ता नहीं है कि बंदर को पता चल सके कि उस कार्य को करने के लिए फिर से उसे पुरस्कृत नहीं किया जाएगा।
हर बार जब इसे अतीत में पुरस्कृत किया गया था, क्योंकि तब यह पुरस्कार आश्चर्य के रूप में आया था। परिणाम स्वरूप बंदर के दृष्टिकोण से कार्य करने का कोई कारण नहीं है। कुछ काम बंदर पुरस्कृत किए बिना भी अनिश्चित काल तक करता रहता है। लेखक को यकीन नहीं है कि हम रैंडम पुरस्कारों के आदी होने के लिए अति संवेदनशील क्यों होते हैं। अगर लेखक को अनुमान लगाना था तो वे कहेंगे कि इसका यूफोरिया रसायनों से कुछ लेना देना है, जो हमारे दिमाग में जब एक अप्रत्याशित, सुखद आश्चर्य का अनुभव करते हैं, तब रिलीज़ होते हैं। यदि कोई इनाम रैंडम है तो हम कभी भी यह सुनिश्चित नहीं कर सकते हैं कि क्या और कब प्राप्त हो सकता है। इसलिए आश्चर्य की अद्भुत भावना का अनुभव करने की उम्मीद में ऊर्जा और संसाधनों का विस्तार करना मुश्किल नहीं है। वास्तव में कई लोगों के लिए यह बहुत आसान हो सकता है। दूसरी ओर, जब हम एक विशेष परिणाम की उम्मीद करते हैं और यह परिणाम नहीं आते हैं तो हम निराश होते हैं और बहुत बुरा महसूस करते हैं। यदि हम इसे फिर से करते हैं और समान निराशाजनक परिणाम प्राप्त करते हैं तो यह संभावना नहीं है कि हम कुछ ऐसा करते रहेंगे जिससे हमें पता चले कि इससे हमें भावनात्मक पीड़ा होती है। किसी भी लत के साथ समस्या यह है कि यह हमें नासमझी की स्थिति में छोड़ देती है। जो भी लत हमारे मन की स्थिति पर हावी होती है, उसी हद तक हमारा ध्यान और प्रयास उस लत की वस्तु को पूरा करने की दिशा में सक्षम होंगे। अन्य संभावनाएँ जो किसी भी क्षण में अन्य जरूरतों को पूरा करने के लिए मौजूद हैं, उसे या तो नजरअंदाज कर दिया जाता है या खारिज कर दिया जाता है। हम व्यसन को संतुष्ट करने के बजाय किसी अन्य तरीके से कार्य करने में शक्तिहीन महसूस करते हैं। रैंडम पुरस्कारों की लत ट्रेडर्स के लिए विशेष रूप से परेशानी पैदा करती है, क्योंकि यह उस प्रकार की मानसिक संरचना बनाने के प्रतिरोध का एक और स्रोत है जो स्थिरता का उत्पादन करता है। हमारी परवरिश ने हमें एक सामाजिक वातावरण में काम करने के लिए प्रोग्राम किया है, जिसका अर्थ है कि हमने अपनी आवश्यकताओं, इच्छाओं को पूरा करने के लिए कुछ सोच विचार कर रणनीतियों को अपनाया है, जो हमें सामाजिक बातचीत की ओर अग्रसर करती है। न केवल हम एक दूसरे पर निर्भर रहना सीख चुके हैं, जरूरतों और इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो हम अपने दम पर पूरी तरह से पूरा नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस प्रक्रिया में हमने कई सामाजिक रूप से नियंत्रण और हेरफेर करने की तकनीकों को भी सीख लिया है, ताकि अन्य लोग उस तरीके से व्यवहार कर सकें जो हम चाहते हैं उसके अनुरूप हो।
मार्केट एक सामाजिक प्रयास की तरह लग सकती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग शामिल हैं, लेकिन वह वास्तव में है नहीं। यदि आज के आधुनिक समाज में हमने बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहना सीख लिया है, फिर भी बाजार का माहौल भले ही आधुनिक समाज में मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद इसको मनोवैज्ञानिक जंगल के रूप में जाना जा सकता है, जहां वास्तव में हर इंसान कुछ भी करने के लिए मार्केट पर निर्भर नहीं हो सकते हैं। लेकिन यह बहुत मुश्किल है। अगर असंभव नहीं है तो यह मुश्किल जरूर है कि मार्केट में किसी भी चीज पर हेरफेर या नियंत्रण नहीं किया जा सकता। अब यदि हम अपने पर्यावरण को नियंत्रित करना और उसमें हेरफेर करना सीखकर अपनी आवश्यकताओं, चाहतों और इच्छाओं को पूरा करने में प्रभावी हो जाते हैं, लेकिन अचानक खुद को ट्रेडर के रूप में पाते हैं, एक ऐसे वातावरण में जो कुछ भी नहीं जानता, जो केवल उसकी देखभाल या प्रतिक्रिया करता है, हमारे लिए यह महत्वपूर्ण है कि हमें यह छोड़ देना चाहिए। आप सही कह रहे हैं, अगर आपने इसे बिना पेडल की साइकिल कहा है तब। Trading में बहुत से सफल लोगों के बुरी तरह से असफल होने के प्रमुख कारणों में से एक यह है कि उनकी सफलता सामाजिक परिवेश में हेरफेर करने और उन्हें नियंत्रित करने की उनकी बेहतर क्षमता के लिए आंशिक रूप से जिम्मेदार है। कुछ हद तक हम सभी ने बाहरी वातावरण को हमारे मानसिक यानी आंतरिक वातावरण के अनुरूप बनाने के लिए तकनीकों को सीखा या विकसित किया है। समस्या यह है कि इनमें से कोई भी तकनीक मार्केट के साथ काम नहीं करती है। मार्केट नियंत्रण और हेरफेर का जवाब नहीं देती है, जब तक कि आप बहुत बड़े ट्रेडर नहीं बन जाते हैं। हालाँकि हम मार्केट की जानकारी साथ ही साथ अपने व्यवहार की अपनी धारणा और व्याख्या को नियंत्रित कर सकते हैं। हमारे परिवेश को नियंत्रित करने के बजाय वे हमारे विचारों के अनुरूप हैं, जिस तरह से चीजें होनी चाहिए उसी तरह हम खुद को नियंत्रित करना सीख सकते हैं। तब हम सबसे अधिक संभव परिप्रेक्ष्य जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अपने मानसिक वातावरण की संरचना कर सकते हैं, यानी हम अपने मेंटल एनवायरनमेंट को स्ट्रक्चर कर सकते हैं ताकि हम हमेशा इस तरीके से व्यवहार करें जो हमारे लिए हित में हो। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।